हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम ssc chsl 2021 जो आपका मई जून 2022 में हुआ था, उसमें मिसिंग नंबर से, या आप इसे मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं, इससे आए हुए सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये आपका पार्ट टू है, इससे पहले पार्ट वन मैंने करा दिया है, आप उसे भी ज़रूर देखें। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है क्योंकि इसी में ज़्यादा क्वेश्चन आपके वहाँ पे दिक्कत पैदा करते हैं, क्योंकि इसमें आपको लॉजिक सोचना होता है। तो आप इन सभी क्वेश्चनों को अच्छे से देखें, खुद से ज़रूर सॉल्व करें। इससे पहले भी मैंने आपको कई बार मिसिंग नंबर के क्वेश्चन करा दिए हैं जो भी लेटेस्ट पूछे गए हैं। ये आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं, जैसा कि कैलेंडर भी रिलीज हो गया है, आपका सीजीएल का एग्ज़ाम हो या आपका फेज टेन का हो, स्टेनोग्राफर है या C H S L, M T S, सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि पैटर्न आपके वही रिपीट होते हैं और लेटेस्ट क्वेश्चन है, तो आपको ये ज़रूर करने चाहिए। और इसी के साथ में आपको इसे शेयर भी करना है, ठीक है। लोग देखते हैं लेकिन शेयर नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते हैं, तो आप लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ पे शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। मैंने आपको पहले ही बताया किस तरीके से आपको यहाँ पे क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान में रखनी है। क्वेश्चन में यही पूछा गया, study the given pattern carefully and select the number that can replace the question mark in it. और नीचे यही लिखा गया है जो भी आपको ऑपरेशन करने हैं वो आपको होल नंबर पर परफॉर्म करने हैं, ना कि उनके डिजिट में करने हैं, ठीक है। ये यहीं पे लिखा गया, आप सभी पढ़ सकते हैं, बाकी सब सेम है। तो यहाँ पे आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है, जैसे स्क्वायर, क्यूब मैंने आपको बताया है। बड़े नंबर से अगर आप, छोटे नंबर से बड़े नंबर पे अगर आप जाएंगे तो मल्टीप्लाई करके जा सकते हैं। आपको टेबल याद होनी चाहिए, जैसे ही आप नंबर देखेंगे तो एक बार आपको उसके फैक्टर करके देख लेने चाहिए, ठीक है। अभी क्वेश्चन भी आएंगे, हम करते रहेंगे, तो ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, स्क्वायर, क्यूब, टेबल, ठीक है, ये नेसेसरी है। तो अब शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आप देखें, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप फर्स्ट रो में देखेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन मैं लिख देता हूँ क्या है, सेवनटीन एट वन फिफ्टी थ्री और नाइनटीन सिक्स वन थर्टी थ्री और थर्टीन सेवन क्वेश्चन मार्क। अब मैंने आपको बताया, आप देख सकते हैं बड़ा नंबर यहाँ है, क्वेश्चन मार्क यहाँ है, तो आप इस तरीके से यहाँ जा सकते हैं इस रो में। तो आप देखें वन फिफ्टी थ्री है, तो आपको टेबल याद हो गया और आप इसके फैक्टर करेंगे। आप बताओ वन फिफ्टी थ्री सत्रह नंबर एक सौ तिरपन होता है, सभी को पता है सेवनटीन इंटू नाइन एक सौ तिरपन होता है। अब आप देखो यहाँ पे आपके पास सत्रह तो ऑलरेडी है, आपको नाइन चाहिए, तो आप क्या करोगे, दूसरे नंबर पे प्लस वन कर लोगे, तो ये आपका पैटर्न बन गया। पैटर्न क्या बन गया, सत्रह इंटू पहले नंबर को मल्टीप्लाई करना है, दूसरे में एक ऐड करके, तो आपको क्या मिल जा रहा है, थर्ड नंबर मिल जा रहा है। तो जनरल पैटर्न क्या हो जाएगा, आप ये बोल सकते हैं, जैसे फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट नंबर को मल्टीप्लाई किया सेकेंड प्लस वन करके और आपको थर्ड नंबर मिला। अब ये जो पैटर्न है ये आपका सभी रो में फॉलो होना चाहिए। इसी तरीके से आप यहाँ भी देख सकते हैं उन्नीस है और छः में एक जोड़ देंगे तो सात होगा, उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस हो जाता है, तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे तेरह, और साथ में एक ऐड कर देंगे आठ आ जाएगा और तेरह अट्ठा कितना होता है, एक सौ चार होता है, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, सभी को समझ में आ गया कैसे करना है। तो आपको फैक्टर हमेशा ध्यान में रखना है। अभी आप देखोगे आगे हम स्क्वायर क्यूब भी करेंगे, कहीं डिवाइड भी करेंगे, अगर छोटे नंबर पे जाना है तो हम डिवाइड करेंगे, माइनस करेंगे। तो ये सारे पैटर्न आप ज़रूर देखें, इसी तरीके से आप इन क्वेश्चनों को वहाँ पर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे आप कैसे करेंगे खुद से ज़रूर करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर पहले रो में आप पैटर्न देखेंगे तो आप ये देख सकते हैं पहले से दूसरे में कैसे जाएंगे, दूसरे से तीसरे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें हमने काफ़ी पैटर्न किए। अगर आपको 51 चाहिए तो आप ये बोल सकते हैं 12 को हमने नंबर के नज़दीक जाना है। ठीक है, बारह चक्को अड़तालीस, अड़तालीस में तीन ऐड किया तो हमें क्या मिल गया, 51 मिल गया। इसी तरह आप नेक्स्ट में भी देख सकते हैं, नौ चक्को छत्तीस प्लस तीन उनचालीस है, आठ चक्को बत्तीस प्लस तीन पैंतीस है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट वन फिफ्टी नाइन कैसे आएगा, इसको आपने थ्री से मल्टीप्लाई किया, तीन कम तीन, वन फिफ्टी थ्री आया और इसमें सिक्स ऐड कर दिया तो वन फिफ्टी नाइन मिल गया। तो ये पैटर्न है, यही पैटर्न जो है जो फर्स्ट रो में फॉलो है, ये सारे रो में फॉलो होना चाहिए। नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे आप करेंगे नौ चक्को छत्तीस, छत्तीस में तीन ऐड करेंगे तो आपको थर्टी नाइन मिल गया। थर्टी नाइन को तीन से मल्टीप्लाई करना है, चालीस तीन एक सौ बीस होता है, तीन माइनस करेंगे एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह में छः ऐड करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, वन ट्वेंटी थ्री। तो यही पैटर्न आपको यहाँ पे चाहिए। हम ऐसे ही क्यों गए, क्योंकि क्वेश्चन मार्क यहाँ भी था और बड़ी संख्या यहाँ भी थी। ठीक है, आप अलग तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन खुद से सोचना आपको ज़रूर है, तभी आपको कोई और पैटर्न भी यहाँ पे दिख सकता है। तो यहाँ पे हम कैसे जाएंगे, नेक्स्ट पे आठ चक्को बत्तीस, बत्तीस पे तीन ऐड करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, पैंतीस मिल जाएगा। अब हमें नेक्स्ट नंबर चाहिए, पैंतीस तिया कितना होता है, एक सौ पाँच होता है। एक सौ पाँच पे हम कितना ऐड करेंगे, छः ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्रिपल वन हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें इसे आप कैसे करेंगे। देखें यहाँ पे क्या पैटर्न है। अगर आप इनके बीच में गैप देखते हैं तो आप देखेंगे चौवन से बहत्तर के बीच में जो गैप है वो आपका प्लस एट्टीन का है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहत्तर से नब्बे के बीच में प्लस एट्टीन का गैप है। सेम आप यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट वाले में सेवेंटी नाइन से नाइन्टी सेवन के बीच में अट्ठारह और सतानबे से एक सौ पंद्रह के बीच में यहाँ भी प्लस अट्ठारह है। तो इनके बीच में जो गैप है वो एट्टीन का है। तो आप देखो एट्टी थ्री से एट्टी थ्री से वन जीरो वन गए, प्लस अट्ठारह ऐड किया है, और एक सौ एक से आप प्लस अठारह करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, एक सौ उन्नीस। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से गैप भी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे देखें, खुद से ज़रूर करें। ठीक है, आप देखेंगे एक ही पैटर्न अगर हम देखेंगे, ये पैटर्न आपके एक ही एग्जाम में रिपीट भी होते हैं और ये पहले भी पूछे गए हैं। अब आप यहाँ पे देखें कैसे जाएंगे। अब आप ये कह सकते हैं क्वेश्चन मार्क यहाँ पे है तो आप इस तरीके से यहाँ जा सकते हैं। ठीक है, उन्नीस इक्यासी तीस, तो आप देखेंगे कि मुझे तीस चाहिए तो तीस कैसे आएगा। अब छोटा नंबर है, आप देख सकते हैं यहाँ छोटा नंबर है और आपके पास उन्नीस इक्यासी जो है ये बड़े नंबर है, छोटे नंबर पे जाना है तो आपको कहीं ना कहीं डिवाइड करके आप जा सकते हैं। ठीक है, आप देखें यहाँ पे कैसे आप जाएंगे। ठीक है, एक बार करने की कोशिश करें, डिवाइड और मल्टीप्लाई आप यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आप देखें पहले फर्स्ट रो में हम लॉजिक देख रहे हैं, अगर हम यहाँ पे 19 को तीन से मल्टीप्लाई करते हैं, उन्नीस तिया सत्तावन होता है, और दूसरे नंबर को तीन से डिवाइड कर लेते हैं। तो तीन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर सत्तावन माइनस सत्ताईस हो जाएगा, जो कि आपका कितना आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। अब इस तरीके के पैटर्न पहले भी आए हैं, ये आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपकी प्रैक्टिस होगी तो आपको समझ में आ जाएगा कहाँ पे डिवाइड करना है, कैसे मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि आपको तीस चाहिए। तो अब आप देखेंगे सेम हम सेकेंड रो में भी करेंगे, बयालीस को तीन से मल्टीप्लाई किया तो आप देखें, और यहाँ पे सत्तावन को तीन से डिवाइड करेंगे तो आप देखो बयालीस को तीन से मल्टीप्लाई किया, तीन दूनी छः, चार तिया बारह, एक सौ छब्बीस, सत्तावन को उन्नीस उन्नीस आएगा, उन्नीस तिया सत्तावन, और यहाँ पे आप देखेंगे ये कितना आ जाएगा आपका वन जीरो सेवन आ जाएगा। तो सेम पैटर्न आपका यहाँ भी है। तेईस को तीन से मल्टीप्लाई करना है तो कितना आ जाएगा, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, सिक्सटी नाइन, और माइनस आपका यहाँ पे क्या सेकेंड नंबर का वन थर्ड, तो यहाँ पे पंद्रह माइनस कर देंगे, पंद्रह माइनस करेंगे तो आपका चार, छः में से एक पाँच, फिफ्टी फोर आ जाएगा। तो ये आंसर आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप सोच सकते हैं इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे कैसे करेंगे, पंद्रह बासठ एक सौ बीस है, तो यहाँ देखें क्या पैटर्न आपका हो सकता है। आप नंबर के नज़दीक जा सकते हैं। मैं देख रहा हूँ कि पंद्रह चक्को साठ प्लस दो बासठ है, इसी प्रकार अट्ठारह चक्को बहत्तर प्लस दो चौहत्तर है, इसी प्रकार इक्कीस चक्को चौरासी प्लस दो छियासी है। तो आगे भी आपका मल्टीप्लाई करके हम देख लेंगे पैटर्न क्या है। पंद्रह को हमने चार से मल्टीप्लाई किया, पंद्रह चक्को साठ प्लस दो किया तो हमें क्या मिल गया, बासठ मिल गया। इसी तरह बासठ को हम देखें नज़दीक जाएंगे तो दो से मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये भी हो सकता है बासठ दूनी आपका कितना होता है, सिक्सटी टू इंटू टू आपका एक सौ चौबीस होता है। एक सौ चौबीस में से चार गया, एक सौ चौबीस में से चार गया तो आपको कितना मिल जाएगा, एक सौ बीस मिल जाएगा। इस तरीके से आप बोल सकते हैं, या आप इसमें ऐसे भी बोल सकते हैं कि अगर हमें पता है बासठ में से दो पहले ही माइनस कर दे, क्योंकि साठ दूनी एक सौ बीस होता है, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि यहाँ पे हम बासठ में से दो माइनस कर दें और फिर उसे दो से मल्टीप्लाई कर दें, आपको एक सौ बीस मिल जाएगा। इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं, कैसे भी आप बोलें। सेम यहाँ पे आप देखेंगे अट्ठारह को चार से अट्ठारह चक्को बहत्तर, बहत्तर में दो ऐड किया तो आपको कितना मिल गया, चौहत्तर मिल गया। आगे इसे दो से मल्टीप्लाई करेंगे, दो चक्को आठ, दो सत्ते चौदह, एक सौ अड़तालीस माइनस चार करेंगे तो एक सौ चौवालीस मिल जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, वन फोर्टी फोर होगा। आप यहाँ भी देख सकते हैं, आप ये भी बोल सकते थे यहाँ पे सेकंड में चौहत्तर में से दो माइनस किया बहत्तर, फिर उसे दो से मल्टीप्लाई कर दिया, एक सौ चौवालीस आ गया। यहाँ पे आप देखेंगे इक्कीस को चार से मल्टीप्लाई किया, आपका कितना आएगा, चौरासी प्लस दो छियासी आओगा, और छियासी को दो से करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका, दो छक्का बारह, आपका दो अट्ठे सोलह, सत्रह, एक सौ बहत्तर माइनस चार, वन सिक्सटी एट आ गया। तो आप देख सकते हैं कैसे आपने क्वेश्चन किया है और ये पैटर्न आपके बार बार रिपीट हो रहे हैं। आप यहाँ पे ये भी देख सकते थे, जैसे आपने देखा कि यहाँ से हमें जाना है तो साठ दूनी एक सौ बीस होता है, तो आपने बासठ में से दो घटाया साठ, फिर दो से मल्टीप्लाई कर दिया। इस तरीके से भी आप यहाँ पे सोच सकते थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसे आप कैसे करेंगे। आप देख सकते हैं क्वेश्चन मार्क क्या है, तो आप पहले रो में यहाँ से जाएंगे, ठीक है, बत्तीस से आपको अठारह पे जाना है, छोटे नंबर पे जाना है, तो आप सोचें अठारह कैसे आएगा, कहीं ना कहीं डिवाइड आपका हो सकता है। आपके पास जो नंबर है ना वो बत्तीस और चालीस हैं। आप देखो बत्तीस चालीस से आपको अठारह चाहिए, तो आप क्या पैटर्न लगा सकते हैं। आप ये बोल सकते हैं अगर मैं बत्तीस और चालीस को ऐड करूँ तो मेरे पास कितना आ जाएगा, सेवेंटी टू आ जाएगा। सेवेंटी टू को चार से डिवाइड करूँगा तो एटीन आ जाएगा, ठीक है। सेम पैटर्न मैं सेकंड में लगाता हूँ, अड़तीस प्लस छियालीस को ऐड करता हूँ, अड़तीस प्लस छियालीस कितना हो जाएगा आपका, चालीस, आपका चालीस अस्सी हो जाएगा, एटी फोर हो जाएगा। एटी फोर को चार से डिवाइड किया तो चार दूनी आठ, इक्कीस आ गया। तो सेम पैटर्न आपका यहाँ लग जाएगा। थर्टी थ्री प्लस फोर्टी थ्री को ऐड करना है तो आपका तीन तीन छः, चार तीन सात, छिहत्तर, और इसे चार से डिवाइड करना है तो आपका कितना आ जाएगा, उन्नीस चक्को छिहत्तर होता है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सेकेंड ऑप्शन उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। सभी को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। यही पैटर्न आगे भी रिपीट होते हैं, आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपके समझ में आएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आपको लॉजिक सोचने होते हैं और किस किस तरीके से लॉजिक पूछे जा रहे हैं वो भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आप ये लॉजिक आपके पहले भी अभी लेटेस्ट अगर आप एक दो साल में देखोगे ये पैटर्न पहले भी पूछे गए हैं, वही आपके रिपीट हो रहे हैं। तो आपको ये प्रैक्टिस करते रहनी चाहिए। प्रैक्टिस करोगे तो वहाँ पे आपको एग्ज़ाम में ध्यान भी आ जाएगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है किसी क्वेश्चन में आपको स्किप भी करना पड़ता है, एकदम से लॉजिक ध्यान में नहीं आता, तो वहाँ पे आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिस करेंगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे। अब आप देखो यहाँ पे आप किस तरीके से करोगे। मुझे थर्टी नाइन चाहिए तो थर्टी नाइन किस तरीके से आ सकता है। मेरे पास जो नंबर है वो सेवन और नाइन है, ठीक है, सेवन नाइन थर्टी नाइन। तो मैं थर्टी नाइन कैसे लाऊंगा? आप देखो कि मैं हो सकता है मैं इन दोनों को जोड़ लूँ, इन दोनों को जोड़ के उसको डबल करके ट्रिपल करके फिर कुछ माइनस करके ऐसे आपका आ सकता है। तो ये मैं सोचूंगा, मैं देखो अगर इसको डबल करता हूँ, नौ और सात को मैं डबल करता हूँ तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, नौ और सात सोलह होता है। सोलह को दो से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, ठीक है, सात प्लस नौ को डबल किया, इसको सोलह, इसको दो से मल्टीप्लाई किया, बत्तीस आया। अब बत्तीस में देखो मैंने सात जोड़ा तो मुझे थर्टी नाइन मिल गया। अब मैं ये बोल सकता हूँ ये सात जो है ये पहला वाला नंबर है, इस तरीके से बोल सकता हूँ। यहाँ पे अभी तो ये पैटर्न है, अब ये पैटर्न सेकंड में भी फॉलो हो रहा है नहीं, ये मुझे देखना है। मैंने क्या किया, स्टेप चार और आठ को जोड़ा, बारह आया, बारह का डबल किया चौबीस आया, बारह का डबल किया तो कितना आ गया, चौबीस आ गया। और अब इसमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप पहला वाला नंबर जोड़ देना है। पहला वाला नंबर जोड़ा चौबीस चार अट्ठाईस आ गया, सेम पैटर्न में आ गया। तो यही पैटर्न मैं यहाँ भी लगा दूंगा। छः प्लस सात को जोड़ूंगा तो कितना आएगा, तेरह, तेरह का डबल करूँगा छब्बीस आएगा, और छब्बीस में पहला नंबर छः जोड़ूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो इस तरीके से भी आप सोच सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे स्क्वायर करके भी देख सकते हैं, हो सकता है स्क्वायर करके आपका आ जाए। अगर आप ये देख सकते हैं नौ का स्क्वायर इक्यासी करेंगे तो इक्यासी में से उनपचास आप माइनस करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, इलेवन में से नौ दो मिल जाएगा, और यहाँ पे आपका सात में से चार तीन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो बत्तीस मिल रहा है तो ये होगा नहीं, इस तरीके से आपका है नहीं, ऐसे भी आपको लॉजिक मिल सकते हैं आगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखनी पड़ेंगी कि आपका कैसे आ रहा है, ठीक है। कहीं पे क्यूब भी करना पड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट देखें, इसे सॉल्व करें। अब देखो चौबीस बारह सत्ताईस है, तो ये कैसे आएगा, चौबीस बारह सत्ताईस, तो यहाँ पे और देखो नेक्स्ट में उनतीस तेरह चौंसठ है। अब आपको इस नंबर को देख के कुछ समझ में आ रहा है, मैंने आपको बताया स्क्वायर आपको डायरेक्ट ऐसे ही दिखेगा, ठीक है। आपको अब देखना है कि थर्ड में आप देखो यहाँ सत्ताईस है, यहाँ चौंसठ है, तो ये सत्ताईस चौंसठ क्या है, सत्ताईस भी क्यूब है, चौंसठ भी क्यूब है, तो नेक्स्ट में आपका हो सकता है क्यूब आए। अगर आपको वहाँ पे टाइम नहीं है तो आप इतना सा देख के सीधे इसमें आठ भी लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब जैसे एग्जाम में आप कैसे करेंगे, आपके पास सत्ताईस है, अब आप ये सोचो कि तीन का क्यूब होता है, तो अब आपका पूरा ध्यान ये हो जाना चाहिए कि मैं तीन कैसे लाऊं, और आपके पास नंबर चौबीस और बारह हैं, तो तीन लाना है तो मैं ये बोल सकता हूँ चौबीस में से मैं बारह माइनस करूँ तो मेरे पास कितना आएगा, बारह आएगा, और बारह का फोर से डिवाइड कर दूँ तो मुझे कितना मिल जाएगा, तीन, और इसका क्यूब करूँ तो मुझे सत्ताईस मिल जाएगा। अब यही पैटर्न क्या यहाँ भी लग रहा है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, उनतीस में से दूसरा नंबर घटाया तेरह, कितना आएगा, उनतीस में से तेरह घटाओगे छः, तो मैं सोलह आया, और इसे किससे डिवाइड करना है, इसे डिवाइड करना है चार से, ठीक है। तो चार चक्को सोलह हो गया, और उसका क्यूब करना है तो आप देखोगे चौंसठ मिल गया। तो आप देख सकते हो कैसे आ गया, ठीक है। अब ये ऐसे ही आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आप सेम प्रोसेस करोगे, बत्तीस में से चौबीस माइनस करोगे तो आपको कितना मिला, तो आप देखोगे यहाँ पे छः दो आठ मिल जाएगा। इसे चार से डिवाइड करना है और फिर क्यूब कर देना है, तो यहाँ दो हो जाएगा, दो का क्यूब कितना होता है, आठ होता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन आठ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें इसे आप कैसे करेंगे। अब देखो बारह पच्चीस उन्नीस है, ठीक है। पहले खुद से ज़रूर सोचना है, मैंने आपको पहले ही बताया है कि आपको खुद से ज़रूर करना है, हर क्वेश्चन को खुद से ज़रूर करके देखें, हो सकता है आप वहाँ पे कुछ और लॉजिक निकालें, ठीक है। अपने मन से सोचोगे और अलग-अलग लॉजिक हो सकते हैं, क्योंकि इतने लोग अगर खुद से सॉल्व करेंगे तो अलग-अलग माइंड से सॉल्व करेंगे, अलग-अलग तर्क हो सकते हैं, ठीक है। तो तर्क शक्ति है, लॉजिक है, तो आप देखें यहाँ पर आप किस तरीके से इसे कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पर देखूँगा बारह पच्चीस उन्नीस है, ठीक है, तो बारह पच्चीस उन्नीस है तो मुझे उन्नीस चाहिए, तो उन्नीस कैसे आ सकता है, अगर मैं बारह को डबल करूं किसी से, ठीक है, जैसे कि इससे पहले भी किया है। अब यहाँ पे आप देखोगे अगर मैं बारह का डबल करता हूँ तो बारह दूनी चौबीस होता है, और दूसरे वाले नंबर को पाँच से डिवाइड कर लेता हूँ, तो यहाँ पे आप देखोगे चौबीस को चौबीस में से पाँच माइनस करूँगा तो यहाँ पे चौबीस आएगा, और पाँच माइनस करूँगा तो मुझे उन्नीस मिल जाएगा। इस तरीके से आप सोच सकते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि सेकंड नंबर पच्चीस पचास सत्तर ये पाँच से डिवाइड हो रहा है, ऐसे ही आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। हो सकता है कहीं पे दो से डिवाइड हो, कहीं पे तीन से डिवाइड हो, ठीक है। अब आप देखो नेक्स्ट में करोगे तो मैंने क्या किया, पैंतीस को दो से मल्टीप्लाई किया, पैंतीस दूनी सत्तर, और सेकेंड नंबर को पाँच से डिवाइड करके माइनस कर दिया है, तो पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर में से आपका दस जाएगा तो आपको कितना मिल जाएगा, सिक्सटी मिल जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ पर भी सोच सकता हूँ, चौबीस का डबल किया, चौबीस दूनी अड़तालीस, और सत्तर को पाँच से डिवाइड कर लिया, तो आप देखोगे यहाँ पे अड़तालीस हो जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका चौदह पंचे सत्तर, तो चौदह माइनस करोगे आठ में से चार चार और चार में से एक तीन, तो चौंतीस आपका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। तो आप देख सकते हैं इससे पहले भी हमने किया था जिसमें हमने तीन से मल्टीप्लाई किया था और तीन से दूसरे नंबर को डिवाइड किया था, माइनस किया था। अब कहीं पर यह हो सकता है कि यहाँ पे हम पहले नंबर को डिवाइड करें, दूसरे को मल्टीप्लाई करें, ठीक है। तो और हो सकता है जैसे हमने यहाँ पे माइनस किया तो कहीं पे प्लस भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है कि आपको बड़ा नंबर चाहिए तो आप प्लस करके देख सकते हैं, यहाँ पर आप माइनस करके देखेंगे तो उन्नीस मिल जाएगा, ठीक है। आप देख रहे हो वही पैटर्न आपका रिपीट हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे आप कैसे करोगे, एक सौ चौबीस अड़तीस सौ है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मुझे दिख रहा है सौ भी आपका क्या है, स्क्वायर है, चौंसठ भी स्क्वायर है, लेकिन ऑप्शन में कोई स्क्वायर नहीं है, तो इसका मतलब स्क्वायर से तो ये होगा नहीं, ठीक है। और कैसे हो सकता है, हाँ ऐसे हो सकता है, ठीक है, अड़तीस है और मुझे यहाँ चाहिए तो ऐसे चाहिए तो मैं ये सोच सकता हूँ अगर मैं एक सौ चौबीस का हाफ करूँ और इसमें अड़तीस ऐड कर दूँ तो आप देखो एक सौ चौबीस का हाफ करोगे बासठ होगा, बासठ में अड़तीस ऐड करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, हंड्रेड मिल जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पैटर्न लगाओ दूसरे वाले में, अठहत्तर का हाफ करोगे और इसमें पच्चीस ऐड करोगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, अठहत्तर का हाफ उनचालीस होगा, उनचालीस में पच्चीस ऐड करोगे तो एक चालीस हो गया और ये आपका सिक्सटी फोर हो जाएगा, ठीक है। यही पैटर्न आपको यहाँ लगाना है, चौरानबे का हाफ करना है, इकतीस ऐड करना है, तो दो चक्को आठ और यहाँ पे दो सत्ते चौदह, सैंतालीस हो गया। सैंतालीस में इकतीस करना है तो सात एक आठ, चार तीन सात, सेवेंटी एट आ गया, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ रहा है कैसे आपको करने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे देखें, एक सौ एक है, सतानब्बे है, ठीक है, फैक्टर करके नहीं होगा, सत सड़सठ पच्चीस है, ठीक है। तो ये आपका कैसे हो सकता है देखें, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं एक सौ एक चाहिए तो यहाँ पे पच्चीस चक्को सौ, अगर मैं सेकंड वाले नंबर को चार से मल्टीप्लाई करूँ और सड़सठ को मैं करूँ तीन से, ठीक है, तो आप देखो दो सौ एक होता है। सिक्सटी सेवन को आपने किससे मल्टीप्लाई किया, तीन से, और पच्चीस को चार से किया तो आप देखो सड़सठ तिया कितना होता है, ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ पे दो सौ एक माइनस पच्चीस चक्को सौ, तो ये आपका एक सौ एक हो गया। सेम पैटर्न यहाँ पे लगाओगे, पचपन को तीन से मल्टीप्लाई करोगे माइनस सत्रह को चार से, तो पचपन तिया कितना होता है, पचास तिया डेढ़ सौ, पाँच तिया पंद्रह, एक सौ पैंसठ हो गया। एक सौ पैंसठ में से अड़सठ माइनस करना है तो पैंसठ तो हो गया, तीन और जाएगा तो नाइन्टी सेवन आ जाएगा। इसी तरीके से आप इसे करोगे, पैंतालीस तिया, ठीक है, पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस और उन्नीस चक्को छिहत्तर, तो एक सौ पैंतीस में से आप छिहत्तर माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, चौबीस और पैंतीस आपका कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, फिफ्टी नाइन, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से ये पैटर्न यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे देखें, दो तीन सत्रह है, चार छः हंड्रेड है, तो दो तीन सत्रह बड़े नंबर पे जाना है तो मैं स्क्वायर क्यूब करके जा सकता हूँ। अगर मैं स्क्वायर करूँगा इन दोनों का तो सत्रह नहीं मिलेगा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे टू का क्यूब करता हूँ प्लस तीन का स्क्वायर करता हूँ तो आप देखो दो का क्यूब किया आठ प्लस नौ, तो नौ आठ सत्रह मिल गया। इसी तरीके से आप यहाँ देख सकते हो चार का क्यूब करोगे छः का स्क्वायर, तो चार का क्यूब चौंसठ होता है, चौंसठ प्लस छत्तीस आपका हंड्रेड होता है।
सेम प्रोसेस यहाँ करनी है, पाँच का क्यूब प्लस दो का स्क्वायर। तो आप देखोगे पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस प्लस चार ऐड करोगे तो वन ट्वेंटी नाइन आ जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे देखें किस तरीके से आप करेंगे। चौदह चौंसठ दस है, साठ अठारह बारह है, तेईस अट्ठाईस। अभी देखो ऐसा ही हमने पहले भी भी किया था, मुझे पता है मुझे दस पे जाना है, छोटे नंबर पे जाना है, तो मैं किस तरीके से जा सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे चौंसठ, ठीक है, चौतियाँ बयालीस, ठीक है, चौदह अट्ठाईस चौतियाँ बयालीस, बयालीस में से बत्तीस माइनस करूँगा, चौंसठ का हाफ तो दस मिल जाएगा। देखो इसमें क्या पैटर्न लगा, चौदह को तीन से मल्टीप्लाई किया, चौतियाँ बयालीस और चौंसठ का हाफ कर दिया, तो आप देखो बयालीस में से बत्तीस जाएगा, बयालीस में से बत्तीस जाएगा तो दस आ गया। यही पैटर्न मैं यहाँ लगा के देखता हूँ, सात को तीन से मल्टीप्लाई किया, सात तिया इक्कीस और अठारह का हाफ कर दिया, तो इक्कीस माइनस नौ कितना हो जाएगा आपका, बारह हो जाएगा। सेम पैटर्न यहाँ लगाऊंगा तो तेईस को तीन से मल्टीप्लाई करूँगा और यहाँ पे अट्ठासी का हाफ माइनस कर दूंगा, तो यहाँ पे कितना आएगा, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः और यहाँ पे चौवालीस आ जाएगा, ठीक है। तो नौ में से चार पाँच, छः में से चार दो, तो पच्चीस इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ। नेक्स्ट देखो, इसे देखो, इसे आप किस तरीके से करोगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो अट्ठावन अट्ठाईस नब्बे है, ठीक है, और मुझे नब्बे है तो तीस तिया नब्बे होता है, ऐसे मैं सोच सकता हूँ तीस तिया नब्बे होता है, और अट्ठावन में से अट्ठाईस माइनस करूँगा तो मुझे तीस मिल जाएगा। अब यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे मैं पैटर्न ये सोच सकता हूँ, अट्ठावन पहले दो नंबरों को ऐड किया, ठीक है, ऐड किया, यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, ये ऐड है, ऐड है और इस तरीके से माइनस है तो ये यहाँ पे माइनस ही हो जाएगा। तो ऐड किया और उसे मल्टीप्लाई कर दिया माइनस तीन से, तो आप देखोगे अट्ठावन माइनस अट्ठाईस तीस होगा, तीस को माइनस तीन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस नब्बे आ गया। तो पैटर्न क्या है, पहले दो नंबर को ऐड करना है और उसे मल्टीप्लाई कर देना है किससे, माइनस तीन से, तो आपको थर्ड नंबर मिल रहा है। तो यही पैटर्न यहाँ लगाता हूँ, माइनस सत्रह प्लस इक्कीस, तो माइनस सत्रह प्लस इक्कीस आपका कितना हो जाएगा, आप देखें यहाँ पे चार होगा, चार को माइनस तीन से मल्टीप्लाई करना है तो चार माइनस तीन कितना हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा। सेम पैटर्न यहाँ पे लगाना है, माइनस आठ माइनस सात ऐड करना है गुणा माइनस तीन से, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, और पंद्रह माइनस पंद्रह होगा, पंद्रह को माइनस तीन से मल्टीप्लाई करेंगे पैंतालीस हो जाएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे देखें, इसे करें खुद से, यहाँ पे आप किस तरीके से करेंगे, बत्तीस इक्यावन तैंतीस, ठीक है, अट्ठाईस तैंतीस, इनके बीच में गैप देखता हूँ तो अट्ठारह एक उन्नीस का मिल रहा है, लेकिन दूसरे वाले में गैप सेम नहीं मिल रहा है, तो गैप तो नहीं है। और कैसे जा सकता हूँ, डिवाइड करके देख सकता हूँ। अगर मुझे थर्टी थ्री चाहिए तो थर्टी थ्री पहले वाले जो नंबर है वो दो से डिवाइड हो रहे हैं और जो दूसरे वाले हैं वो तीन से डिवाइड हो रहे हैं। तो यहाँ पर मैं ये बोल सकता हूँ, अगर मैं बत्तीस को दो से डिवाइड करूँ तो सोलह आएगा, ठीक है, और यहाँ पे सत्रह आ जाएगा, सोलह और सत्रह, ठीक है, सोलह और सत्रह आपका कितना हो जाएगा, हाँ तैंतीस हो जाएगा। इसे मैंने दो से डिवाइड किया और इक्यावन को मैंने तीन से डिवाइड किया, तो आप देखोगे सोलह आया और यहाँ से सत्रह तिया इक्यावन, सोलह और सत्रह क्या हो गया, थर्टी थ्री हो गया। पैटर्न क्या बन गया, फर्स्ट को दो से डिवाइड कर रहे हैं, सेकंड को तीन से डिवाइड कर रहे हैं तो थर्ड नंबर मिल रहा है। इसी तरीके से यहाँ हम लगा के देख लेते हैं, अट्ठाईस को दो से डिवाइड किया और तैंतीस को तीन से डिवाइड किया, तो यहाँ पे आप देखोगे चौदह प्लस इलेवन आपका ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। इसी तरीके से ये पैटर्न यहाँ लगाओगे तो दो अट्ठे सोलह होगा और तीनम सत्ताईस, तो नौ आठ कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे देखें पाँच नौ छप्पन है, तो कैसे जा सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो स्क्वायर क्यूब करके देख सकते हो, जैसे मैंने बताया था स्क्वायर, अगर मैं नौ का स्क्वायर करता हूँ इक्यासी, इक्यासी में पच्चीस माइनस कर लेता हूँ तो मुझे छप्पन मिल जाएगा। आप देखो नौ का स्क्वायर किया माइनस पाँच का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर इक्यासी पच्चीस, तो आप देखोगे इलेवन में से पाँच छः हो गया, सात में से दो आपका कितना हो गया, पाँच हो गया, छप्पन मिला। सेम पैटर्न यहाँ लगाऊंगा, सात का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर, तो सात का स्क्वायर उनपचास, उनपचास में से सोलह माइनस करूँगा, नौ में से छः तीन, चार में से एक तीन, थर्टी थ्री मिल गया। तो सेम यहाँ लगाऊंगा, इलेवन का स्क्वायर माइनस दस का स्क्वायर, तो ये आपका कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करता हूँ, यहाँ पे देखो किस तरीके से करोगे, पाँच सोलह सतहत्तर है, तो क्या हो सकता है अगर मैं इनको आपस में सोलह पंचे अस्सी माइनस तीन सतहत्तर है, ठीक है, तो ऐसे जा सकता हूँ, मैं ये बोल सकता हूँ पाँच इंटू सोलह करूँ, सोलह पंचे अस्सी, अस्सी में से तीन माइनस करूँ तो मुझे सेवेंटी सेवन मिल रहा है। सेम तेरह और बारह, बारह बारह में एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और बारह कितना हो जाएगा, एक सौ छप्पन, तेरह गुणा बारह करूँगा तो मुझे मिलेगा, ठीक है, आपका तेरह गुणा बारह एक सौ छप्पन मिलेगा। एक सौ छप्पन में से तीन माइनस करूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, वन फिफ्टी थ्री, तो इसका आंसर सेकंड हो जाएगा। यही मैं यहाँ भी लगा सकता हूँ, आठ और उन्नीस कितना होता है, उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन होता है, इसमें से तीन माइनस करूँगा तो मुझे तीन माइनस करूँगा तो one fifty one forty nine मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं सेम पैटर्न है सब में, और इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन फिफ्टी थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करता हूँ। नेक्स्ट देखो अट्ठा आठ तेरह पच्चीस है, इसे देखो किस तरीके से आप करोगे, ठीक है, यहाँ भी पच्चीस है, यहाँ भी पच्चीस है, तो आप देख सकते हो ये स्क्वायर है, तो स्क्वायर है तो मुझे इन्हीं दो नंबरों से इस पाँच लाना है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, तेरह में से आठ माइनस करूँगा तो मुझे पाँच मिल जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे बारह में से, ठीक है, बारह में से सात माइनस करूँगा, सात में से माइनस बारह कर सकता हूँ, ठीक है, गैप देख सकते हो, स्क्वायर करूँगा तो स्क्वायर में प्लस ही आना है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा। सेम यहाँ पे करूँगा, पंद्रह में से नौ माइनस करूँगा उसका स्क्वायर, तो पंद्रह में से नौ गया तो आपका कितना आएगा, छः आएगा, छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, छत्तीस होगा, ठीक है, सभी को समझ में आ गया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेकंड नंबर से पहला नंबर घटाया, या आप ये बोल सकते हो इनके बीच का गैप, ठीक है, माइनस भी आएगा तो माइनस का स्क्वायर करोगे तो वो आपका प्लस ही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट देखो, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये है, इसे आप करके बताएं इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन दिख रहा है मुझे, ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन है, तो इसे आप करके ज़रूर बताना इसका आंसर क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी मिसिंग नंबर के क्वेश्चन आए थे वो सारे मैंने बता दिए, आप प्रैक्टिस ज़रूर करें। जो भी क्वेश्चन अभी तक एसएससी ने कराए हैं लेटेस्ट, ठीक है, इससे पहले सीजीएल के मैंने करवाए हुए हैं, उससे पहले सीएचएसएल, एमटीएस और काफ़ी सारे मिसिंग नंबर के क्वेश्चन कराए हुए हैं, स्टेनोग्राफर के कराए हुए हैं, फेज़ टेन में, फेज़ नाइन में आपके जो क्वेश्चन आए हैं वो भी मैंने आपको करवाए होंगे। तो आप सारे क्वेश्चनों को ज़रूर करें, प्रैक्टिस ज़रूर करें, आप देखेंगे यही पैटर्न जो थे वो आपके पहले भी पूछे जा रहे हैं, बस कमी कहाँ पे है, आपकी प्रैक्टिस पे, ठीक है। प्रैक्टिस जितना ज़्यादा करोगे उतना आपको समझ में आते जाएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज़रूर करें, ठीक है। कभी ऐसा होगा कि आपको एग्ज़ाम में कोई क्वेश्चन ना आ पाए, कभी ऐसा होता है इजी लॉजिक भी होता है तो माइंड पे स्ट्राइक नहीं करता है, तो वहाँ पे आप उसे स्किप कर सकते हैं। तो ऐसा ना हो कि आप एग्ज़ाम में उस पर बैठ जाएं कि मुझे लॉजिक ढूंढना ही ढूंढना है, तो वहाँ पे आप उसे स्किप कर सकते हैं, बाद में करेंगे तो आपको लॉजिक आ भी सकता है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप अपनी प्रैक्टिस करते रहें और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप शेयर ज़रूर करें, लाइक करें वीडियो को, क्योंकि आप जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे तभी मुझे भी वीडियो बनाने में मज़ा आएगा, ठीक है। तो आप सपोर्ट ज़रूर करा करें, शेयर ज़रूर करें। ये आपका पार्ट टू था मिसिंग नंबर का, पार्ट वन मैंने करा दिया, उसे भी आप ज़रूर देखें।